वाहि गुरु जी का खाल साथ वाहि गुरु जी की फत्य है गोडी गोवारेरी के पदे पैतीस सुवाव सासंग जी चल रही लडिवार वचार पामनांग तेनसो तीते साथ गुरु किरपा का रेहन इत्वों तक पगद कबीर सहिब जी दे गोडी दी गोवारेरी जाती दे पैंतीस अब्दा चुके हन अगे पगद कबीर सहिब जी अष्ट पदी अरंब कर दे हन राग गोडी गोवारेरी अष्ट पदी कबीर जी की एक ओँकार साथ गुर परसाद राग गोडी दी गोवारेरी जाती वेच पगद कबीर सहिब जी दी आठ पदियाँ वाली बाणी सिरी गुरु अर्जन देव महाराजी दर्ज कर देहन एक जोवद वैत सरूप ब्रहम ओवंकार सर्बदा परकाशक जो सत्गुर गुरु सहिब जी दी परसाद किरपा द्वारा प्रापतुन्दा है सो पगद कबीर सहिब जी पास एक वशेई पुर्च आया कहन लगा कि महाराज तुसी एवे ही आईने उखे उखे रबदा नाम जापदे रिंदे हो जो विशे सोख विच अनाद है होर कितों नहीं प्रापतुन्दा इस तरह उसने विश्यां दी उस्तती कीती तां पगद कबीर सहिब जी एह विराग मेई उपदेश दिन्दे हो सोख मांगत दुख आगे आवे सो सोख हम हो ना मांगे आप आवे हे पाई जिहडा सोख विशे सोख तुन मांगदा है इस दे नाल जमन मरन रूपी दुख आवे कि ये अगे आवेगा पाव जमन मरन दुख प्राप तुवेगा ओहो सोख विशे सोख हम हो सानू मांगे आ कि ये मंगणा पौंदा ही नहीं है पाव चंगा नहीं लगदा बिखेया अज हो सुर्त सोख आसा कैसे होई है राजा राम निवासा रहाओ अजे सुर्तीता विश्या जहर रूपी माया विच लगई होई ते आसा इच्छा सोख दी रख दे हो फिर इना विश्या विच लगण करके उस राजा प्रकाश रूप प्रमेशर दे विच निवासा इस्ति किमें होवेगी रहाओ विस राम दे के किर्पा कर दे हन इस सोखते सेव ब्रहम अंडराना इना विश्या दे सोखतों ताँ शिवजी अते ब्रहमा वरगे बड़े बड़े देवते वी डरदे हन जिस विडे सुंदर इड़ किया गया ताँ उस विडे विश्यूँ ने शिवजी नु जहर तारण कर ली किया ताँ इसने नाम पाजंदे परताब करके उस जहरनु अपने कंट विच तार्न कर लिया अते तार्न करनतों बाद शिव जी ने कहा के हे पगवान जी जो तुसी मोहनी अवतार तार्न कीता सी किर्पा करके कवार उस स्रूप दे दर्शन जरूर कराओ ता विचनु ने कहा के तेरा चेत स्थिर नहीं रहेगा तुँ की करना है रहन दे पर शिव जी ना मन्या उस ने कहा के जरूर दर्शन कराओ ता विचनु ने उस विले मोहनी अवतार तार्न कीता जिसनु दे के शिव जी दा चेत स्थिर ना रहा ते इन्ना विश्यां दे सुख वास्ते काम दी वाशना दे अधीनों के मोनी अवतार दे पिछे लाग गया ओ अगे अगे जाई जावे सो वाशना दे अधीनों उन करके इसदा वीरज पापात हो गया उसदी एक बूंद गोहे विच डिगी जितों गोर्ख नाह दी उत्पती होई एक समुंदर विच डिगी जिसनूं मचली निगड़ गई बाद विच उस मच्छी दे पेटों में शंदर नाह दी उत्पती होई एक बूंद इसदी खू विच डिगी जितों पारा बणया है फिर जदो शिवजी नू होशाई ता अपने आप वेच बड़ा शिर्मिंदा आया विश्णू नू कहिंदा के तू मोनी अवतार तार के मेरा सारा जब तब गौा दिता है सो उदोंदा शिवजी वी इस विशे सोकतों बहुत डरदा है एक होर वी साखी अउंदी है इस दे पर थाए जगत करते ब्रह्मा जी दी जीवनी वेच भी मिलदा है के जदों सुंद अते बसुंद नामें देंताने ब्रह्मा तू वर मंगया के ब्रह्मा पगवान जी सानू वर बख्षो के सानू कोई वी कदे वी मार ना सके जनत उसी दो में आपस विच लड़ोगे ताँ तो हड़ी मौत होएगी इन्हा ने कहा के असी कदे भी दो में लड़ा गई नी फिर असी मरना की है पाव असी अमर हो गए इस पर कारे देवतिया नू दुख देन लगपे सारी खलकदे नाकवेच जान ले आदेती देवतिया ने तांगो के विच्णू पगवानगे बेंती कीती के तुसी साड़ी रखिया करो तां विच्णू ने ब्रह्मा नू किहा के ब्रह्मा जी जो तुसी इना नू वार देता है उस करके एह जिते नहीं जान दे उन तुसी ही कोई उपा करो तां ब्रह्मा ने सारी दुनिया दी सुन्दरता कहच गे एक तलोतमा सुरस्ती नामे लड़की दी रचना की दी ते इसनू उनना देतां कोड़ पे जया दो में देत कहिंदे कि तु किसनू वरेंगी तां कहिंदी जेडा तो हड़े विचों जयादा बालबाला हुएगा उसनू वरांगी भाव उस दे नाल जावांगी व्या करावांगी इस तरह दो में आपसवेच लड़के मर गे जदो तलोतमा सुरस्ती वापसाई तां इस दे रूपनू देख ब्रहमा दा चित डोल गया ओह पाजगे दूसरे पासे हुई तां इसने दूज्जा मू लगा लिया जद पिछले पासे गई तां उसने तीसरा मू लगा लिया इस पर कार चारे पासे मू लगा लिया फिर जदू ओ तानू उड़ी ता इसने सिर्वाल पज्वा मू लगा लिया जो शिवजी ने तर्शूल मार के ला दिता सी इस तरह ब्रह्मा मी बड़ा शिर्मिंदा हुया एउ उदूदा ब्रह्मा पी एना विशे सुखां तू ड्राना की ये डर्दा है सो सुख हम हो साच कर जानना उतना दुखदाइक विशिया सोखनू असी सच्चा करके जानया हुया है सनकादिक नार्द मुन सिखा तिन पी तान महमन नहीं पेखा इहे ब्रह्मा दे चार पुतर सन सनक सनन्दन सनातन सन्त कमार अते नार्द मुनी जी शेख नाग सेखा बाकी हो और पी जो मुनी जान हन तिना सारे नेवी सरीर विच्चो मान अंतश करनू एकागर नहीं विख्या इस मन को कोई खोजो पाई तान शूटे मान कहा समाई हे पाई प्रावो इस मान अंतश करन मान शरोमनी परमेशर नू कोई खोजना लबना करू अते दसों के जदों तान सरीर शोट जानदा उदूंए मान किते जाके समाउदा तां अगों विशाई पुर्ष केहन लगा के पगत जी तुसे आप ही दसना करो तां कबीर सहिव जी केहन लगे गुरपर साधी जै देव नामा पगत के प्रेम इन ही है जाना हे पाई जेडे पगत जै देव जी अते नाम देव आदक पगत घान इना नू गुरादी किरपा करके पगती दा प्यार पैदा वया है इस प्रेमा पगती दुआरा मांदी मात शड़ के एकागर चितो के ब्राह्म विच लीन होना इना नहीं जानना कीता है इस मन को नहीं आवन जाना जिसका पर्म गया तिन साच पशाना इह जो मान सरीर है एजो मान जीव चेतन सरूप है शरुमनी प्रमात्मा विच इसनू आवन जाना आवना जाना जमना मरना नहीं है इस दा पाव है कि हिरदे विचों पांजपरकारदा परम संसा नविर्तो गया है उसने ही साच सरूपनू पशानना कीता है इस मान को रूप न रेखे आकाई हुकमे होया हुकम बूज समाई इस मानदा कोई वी रूप अकार रेखा नहीं है ये ता हुकम द्वारा ही सरिष्टी दे रचन वास्ते पैदा हुया है तिक गुरां द्वारा हुकमनू बुज करके सारे जोतिस रूप समझ के उस परमेशर वेच समा जावेगा इस मान का कोई जानने पेव एह मान लीन पए सुख देव इस मान दे अंदर ही सारा संसार है अते उस श्रूमनी परमेशर दी जोत है इस मान अंतश करंदा पेद जे कोई जान लवे तदो ए मान का गरो के ग्यान द्वारा ब्रहम वेच लीन अपेदो जावेगा मिल जावेगा जिस परकार सुख देव सुख देव रिशी इतियाद मान हिर देश रोमनी परमेशर वेच लीन वो गया सी ते सुख देव सुख सुरूप दा देव परकाश हो जावेगा सुरूप दी साख आतता होवेगी दास्देहन के सख़देव रिशी ब्यासदा फुत्र सी एहे ब्रहम पुने दा हंकार कारदा सी इस दे पिता ने किहा के तू मेरा उपदेश ता मांदा ने जा पहला किसे नू अपना गुरू तार्न कर ताही राजा जनक जी दे पास उपदेश लेंड ली गया राजा जनक उसमें जग करा रहा सी इसने अपने मान विच संकल्प की ता कि एता राज पाग दे विच मस्त है महला विच ता सोने दे थम गड़े हैं इसनू कहता ग्यान हुएगा ता जनक जी कहने दे के थमले ता जमीन विच गड़े हुए हर ये मेरी शाती विच ता नहीं गड़े हुए तेनु इस कलप क्यों फुरिया जा आजे नहीं तेनु उपदेश देना जा दसी वेले हुआंगे उदों आवी फिर दुबारा गया ता राजे जनक ने कहा के पहला तेनु पर खांगे के तुँ उपदेश लेन दे काबल भी है जा नहीं राजे ने कहा के एक थाली वेच तेल परके ले जा ते साड़ी पूरी दे दुआले चकर कड़ किया जेकर तेल डुल गया ता राजे जनक ने कुरी दे चारे पासे तमाशे खिड़ा कौतक कुछती नाट आदक नाटक लवा दे वेश्वा दे नाटक लवा दे ऐसे कौतक वरदा देता परन्तु सुगदे मुनी ने तेल दे उपरो निगा ना चुकी सोचदा है के जेकर तेल डुल गया ता राजे जनक ने उपरदेश नहीं देड़ा सोए थाली बचाके राजे जनक दे पास गया ते कहनदा के महराज ए लहो तेल दी थाली राजे ने कहा के तेल डुलिया था नहीं कहनदा नहीं महराज जी फिर राजे ने कहा के तेरे दुआले की हुंदा सी कहनदा महाराज रंग तमाशे आद को रहे सी ओ नहीं वेखे कहनदा जेकर वेखदा तेल वलनों त्यान हट जाना सी तेल डूल जाना सी ता राजे ने कहा के ऐसे प्रकार असी दुनिया दे राग रंग वेच रहेंदे हुए भी नरलेप रहेंदे हा इहें पैरीं पै गया राजे ने कहा के अजे मेरे कारमेमान रिशी मुनियाद काये हन उन्ना नू पोजन खोणतों बाद तेनू उपदेश देवांगे तो तू उन्ना चिर ये थे बाहर एक कनारे खड़ा रहे ता ये हुकम मन के खड़ा रहे इस दे उपर ही जूठिया पतलां डिग दिया रिया ये पतलां दे हेठाई दब्या गया पर मन नू खिन परवी डुलाया ने जिवे के गुर्बानी दा वाक है जूठन जूठ पै सेर उपर खिन मनुआ तेलना डुलावे गो राजे ने आन के पुछिया के एथेक सुखदेव मुनी खड़ा सी केंदे जी हो ता एना दे वेची दब्या गया ता राजे ने उसनू कड़वा के उस दा शिनान कराया उस दे अंदरों होन ब्राम पुने दा हंकार मिट चुका सी इस दा मन एकागर हो चुका सी उस वेड़े राजे जनक ने इसनू उपदेश दिता सी इस परकार सखदेव मुनी भी परमेशर दे रंग विच मन करके लीन हो गया सी जी यो एक अर सगल सरीरा इस मन को रव रहे कबीरा हे पाई और सारे सरीरा देहां विच जीव चेतन एको ही पगत कबीर साहिव जी कथन कर देहां इसनू असी मान कहीं देहां ते इस देताई ही असी राव उचारन का रहे हां पाव जवे सूर्ज एकुंदा ते उस दा प्रती बिम लखां पानी नाड परे कड़ियां विच पैन करके लखां सूर्ज दिस देहां इसे परकार देहां रूपी कड़ियां विच पानी रूपी अंतिश करना विच सूर्ज दी नियाई एक ही ब्रहमन दा एक ही ब्रहमन दा प्रती बिम अपास पह रहा है पगत कबीर जी कथन कर देहन कि उस श्रोमनी प्रमातमानों असी उचारन कर रहे है गौडी गौारेरी एहनस एक नाम जो जागे के तक सिद पहे लिव लागे रहाओ हे पाई जिना दी अविद्या दी नीद हाट गई है जेडे एहनस रात दिन अदवैत सुरू प्रमेशर दे नाम विच जाग दे हन ओ लिव बिरती दे लागे लाग जान करके कितने ही सिदिया आदक दे मालक हो गया सिद मुक्ती नू प्रापत होए हन रहाओ बिसराम दे के किरपा कर दे हन सादक सिद सगल मुनहारे एक नाम कलप तार तारे प्रमेशर दे नाम जपेतों बिना सादक सादना करनवाले आपने सादक पुन्हेदा हंकार करनवाले सिदिगा दे बालकर के सारे मुनी जन आपने जोर वलो हार चुके हन प्रांदु एक प्रमेशर दा नाम ही कलप तार कलप ब्रेश्दी न्याई सब काम नामा पूरियां करन वाला है अते जहाईदी न्याई होके तारन वाला है जो हर हरे सो हो हे ना आना कह कबीर राम नाम पचाना जेडे हरीदे नाम करके हरे परे होए हन जो परमेशर दे नाम करके हरीदा सरूप ही होगे हन ओहो आना दवैत रूप पर पंच विच जम्न मरन वाले जीव पावनू प्रापत नहीं उन्दे पगत कबीर साहिव जी कतन कर दे हन कि इस परकार असी प्रमेशर दे नामनू स्यानना कीता है गौडी पी सोरट पी अते नाल सोरट रागनी दोना नू मेलखरके एकठा ही चार्न करदे हन पावे शौड गोडी राग वीच भी गाया जांदा है अते सोरट राग वीच भी गाया जांदा है दासदे हन काशी वेच पगत कबीर जीदा कोई एक सेवक सी ओ पगद जी नाल मिलके प्रबू दी पगदी करिया करदा सी परालब्द अनसार हो कुछ गरीब हो गया ता उसने परमेशर दी पगदी करनी शड़ दी किसे ने कहा के तू शिवजी दी उपाशना करिया कर ते इनु सारे पदारत प्राप्त हो जानगे ता फिर ओ शिवजी दा पाशक हो गया ते परालब्द अनसार कुछ पदारत आके प्राप्त हो गया फिर एक दिनु पगद कबीर जी दे पास गया ते कहन लगा के पगद जी मैं होन परमेशर दी पगदी शड़ देती है ते शिवादी उपाशना करदा है जिस करके मैनु बहुत सारे पदारत प्राप्त हो गया ये सुन करके पगद कबीर जी फरमाओ दे हन रे जी निलाज लाज तो हे नाही हरत अज कात काहू के जाही रहाओ हे निलाज लज्या तो रहत जीव हे जीव तू बड़ा निलाज शर्म तो रहत है तो हे तेनु लाज शर्म नहीं उम्दी सुए थे तो हे दे ततेनु अंकडवी है ते होडावी है सो महापुर्ग दस्या कारदेशन के जेड़ी मातरा दीरग है पावड़ी है उसनू ज्यादा तर बोलना चाहिदा है वैसे तांदूना तरह ही बोलो सकदा है तो है ते तो है सो इस तरह महाराज केंदे कहे रे जी न लाज ज लाज तो है नाही ते नू लजया नही शर्म तो रैद है ते नू शर्म नही होंदी जो उस परमेशर नू शड़ देता है प्रमेश्र कालपुर्खनू त्याग करके किस वास्ते किसे देवी देवते दी उपाशना करन लेई जन्दा है रहाओ विसराम देके किर्पा कर दे हूँ जाको ठाकुर उचा हुई सोजन पर कारजात ना सोही हे पाई जिस्दा ठाकुर मालक सबतों उचा हुई ओहो जान पुर्श पराए करामिच होरना देवी देवतें दी उपाशना करन ले जन्दा सोबदा नहीं है सो साहिब रहया परपूर सदा सांग ना ही हर दूर ओहो साहिब मालक अकाल पुर्खता सब थाई व्यापको रहा है फिर ओह हमेशा अपने अंग साथ है परमेशर आपने तो कदा चित वी दूर नहीं है कवला चर्न सर्न है जाके कोह जान का ना ही कारता के हे पाई जिस परमेशर दे चर्न कमला दी ओट पनाविच सदा कवला लच्मी माया बैटी दासियो के रिंदी है हे जान पुर्शा फिर कहना कर उस परमेशर दे रहे है विच की नहीं है साचे साहिबा क्या ना ही कर तेरे कारता तेरे सब किश है जिस दे सो पावए पाव साब तर्म अर्थ का मोख इतियादक बदार तुस्दे चर्ना वेच ही हन साब को कह जास की बाता सो समरत निज पात है दाता जिस परमेशर दे जास्तिया बातां गलानू सारे वेद शाष्टर रिखी मुनी पगंबर देवते आदक सारे कोई कहिंदे हन हे पाईयो परमेशर सर्ब शक्ती मान है आप ही सारे आंदा पती है अते सबनानू दातां देन वाला है कह कबीर पूरन जग सोई जाके हिर दै अवर न होई पगत कबीर साहिब जी कथन कर दे हन के सोई ओहो पुर्ख संसार दे विच पूरन पूरे हन जिना दे हिर दे अंतश करन विच परमेशर दी ओडतों बिना होर किसे दी पूजा आदक नहीं हुंदी वाहे गुरू वाहे गुरू वाहे गुरू, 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 व वाहे गुरू वाहे गुरू वाहे गुरू जी का खल सा वाहे गुरू जी की फतेहे